जय सिया राम भाई सबको। तो भाई पेटी भर के अपडेट निकल कर सामने है आज के इस वीडियो के अंदर। आइए हम शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पे पहली बार आए तो भाई सारे लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आज के मंडे नाइट रॉ के बारे में।
लीजिएगा।
तो भाई मॉर्निंग से बहुत सारे लोग मेरे को डी एम कर रहे थे कि भाई आज का रॉ हमें क्यों देखने को नहीं मिला। तो भाई मैं आपको बता दूं आज का मंडे नाइट रॉ इसीलिए देखने को नहीं मिला क्योंकि भाई आज का रॉ मतलब था ही नहीं।
तो
डब्ल्यू वाले ने बस मतलब लाइव ऐसी शो चलाया था।
था
एक्चुअल में कल ही क्रिसमस था, आज के दिन मतलब रेसलर को मतलब आकर रेसलिंग करना बहुत ज्यादा मुश्किल था, इसलिए डब्ल्यू वाले ने यह चीज किया।
ही नहीं
सिंपल डब्ल्यू वाले ने वो पूरा दो हज़ार तेईस का पूरा वीडियोस पैकेज चला दिया जो कि सबसे बेस्ट मोमेंट था दो हज़ार तेईस।
का
जैसे हमें Roman Reigns और कोडी रोड्स का मैच देखने को मिला था वो मैच चलाया गया, एजे स्टाइल Roman Reigns का मैच चलाया गया, बहुत सारे ऐसे मैचेज वहां पर चलाए गए। तो मेरे ख्याल से भाई डब्ल्यू वाले ने यहाँ पर कुछ गलत नहीं किया भाई।
तो
अब रेसलर को भी मतलब एक दिन का रेस्ट चाहिए ना, मतलब भाई वो पूरे साल मतलब रेसल करते। तो भाई नेक्स्ट जो मंडे नाइट रॉ होने वाला भाई वो बिल्कुल लाइव होने वाला।
है
डब्ल्यू वाले ने इस बात को पहले से एडवर्टाइज कर दिया। तो आप लोग बोल सकते हो कि भाई पिछले दो तीन साल में हम लोग एक ऐसा मंडे नाइट रॉ देखे भाई जिसके अंदर कुछ भी था ही।
दिया है
तो भाई मैं आपको फिर से बता देता हूँ भाई आज के मंडे नाइट रॉ के ऊपर पुराने सारे वीडियोस पैकेज चलाए गए थे, कुछ भी रॉ के ऊपर हुआ नहीं था लाइव।
नहीं
तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ अपने सेथ फ्रिकिंग रॉलिंस के बारे में।
तो
तो भाई अब देखने में ऐसा लग रहा है कि भाई Seth Rollins को ज्यादा ही पर्सनल अब CM punk से होते। रिसेंट टाइम में Seth Rollins इंटरव्यू के अंदर गया था, वहां उनसे पूछा गया CM punk के बारे में।
जा रहा है में
वहां पर उन्होंने ये बोला कि मुझे CM punk एक भूत की तरह दिखता, मुझे बस ये लगता कि मैं CM punk के फेस के ऊपर बस पंच करूं।
करूं
भाई आप लोग समझ सकते हो इनका भाई दुश्मनी जो है मेरे ख्याल से भाई और भी ज्यादा बढ़ते जा रहा है। और भाई मुझे नहीं लगता भाई जब CM punk जब रॉयल रंबल विन करेंगे तो वो Roman Reigns के अगेंस्ट जाएंगे, मेरे ख्याल से भाई वो Seth Rollins के अगेंस्ट जाने वाले।
और
और उसके पीछे सबसे बड़ा रीजन है कि भाई CM punk ने खुद से मंडे नाइट रॉ के ऊपर इस बात को बोला था Seth Rollins के सामने कि मैं सीधे तुम्हारे ऊपर जाने वाला हूं जब मैं रॉयल रंबल विन करूंगा।
और करूंगा तो
सेकंड रीजन ये भी कि भाई Roman Reigns अलग ही अपना तरफ सेटल है, मतलब उनके सामने दो दो ओपोनेंट ऑलरेडी पहले से है, कोडी रोड्स है एक Rock. तो मुझे नहीं लगता अभी Roman Reigns को इस टाइम पर CM punk जैसे रेसलर का जरूरत होगा, भाई बाद में भी इनका मैच हो सकता है।
तो है एंड है
थर्ड रीजन है कि भाई Seth Rollins हमेशा सारे इंटरव्यू के अंदर बेइज्जती कर रहे हैं CM punk का, Roman Reigns कहीं पर बेइज्जती नहीं कर।
कर रहे हैं
इनफैक्ट Roman Reigns तो भाई कभी इंटरव्यू के अंदर जाते भी नहीं, तो मतलब आप लोग समझ सकते हो करंट टाइम में इन दोनों का झगड़ा हमें दिखाया जा रहा है। तो इससे यही बात पता चलता है कि भाई फाइनली CM punk शायद से Seth Rollins को डिथ्रोन कर देने वाले।
जा रहा है
भाई सच में वो जो मोमेंट होने वाला रेसलमेनिया का बहुत बड़ा एक इनक्रेडिबल मोमेंट होने वाला जब CM Punk heavyweight champion बने, क्योंकि भाई CM punk दस सालों बाद डब्ल्यू कंपनी के अंदर फिर से आए, फिर से आकर मतलब भाई ये हैवीवेट चैंपियन फिर से बन जाएंगे।
और है बनेंगे
नेक्स्ट बात करते हैं साशा बैंक्स के बारे में।
ये तो
तो भाई अब मेरे ख्याल से भाई आप लोग टू हंड्रेड परसेंट कंफर्म मान लो कि भाई साशा बैंक्स रॉयल रंबल के अंदर आने वाली है। और उसके पीछे का एक नहीं मैं आपको बहुत सारे रीजन बताने वाला हूँ, बहुत सारे मैं आपको टीज बताने वाला।
इस बार
सबसे पहले भाई मल्टीपल ऑफ न्यूज चैनल इस बात को कंफर्म कर रहे हैं कि साशा बैंक्स आने वाले, ये तो अलग बात।
वाला हूँ
नेक्स्ट एरिक बिशॉप ने भी इस बात को क्लेम किया कि अगर शार्लेट फ्लेयर अगर डब्ल्यू डब्ल्यू ई कंपनी के अंदर अगर एक साल तक नहीं रहने वाले तो उसके लिए डब्ल्यू वालों को एक बहुत बड़ा रेसलर को बुलाना, तो वो एक बहुत बड़ी जो रेसलर होने वाले वो साशा बैंक्स भी होने वाले, ऐसा बुकर टी का भी कहना।
बात है पड़ेगा
तो भाई सारे न्यूज चैनल वाले इस बात को बोल रहे हैं, जितने भी रेसलिंग एक्सपर्ट है सारे लोग भी इसी बात को बोल रहे हैं।
तो है
साथ ही साथ भाई आप लोगों ने देखा होगा साशा बैंक्स भाई मतलब डब्ल्यू डब्ल्यू ई कंपनी के बहुत सारे टॉयज को भी अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पे लगाया था, मैं आपको दो दिन पहले बताया।
बोल रहे हैं
इसके अलावा भाई कल के दिन साशा बैंक्स अपने ट्विटर के ऊपर अपना फोटो पोस्ट करते हुए यहाँ पर हैप्पी हैप्पी हॉलीडे यहाँ पर लिखा है।
था
और भाई अगर आप लोग हैप्पी हैप्पी हॉलीडे का अगर आप लोग सबसे फर्स्ट लेटर को अगर आप लोग सिर्फ कंसिडर करते हो तो भाई यहाँ पर ट्रिपल एच का नाम निकलकर सामने आता है।
उन्होंने
और भाई साशा बैंक्स को यहाँ पर दो बार हैप्पी लिखने का कोई भी यहाँ पर जरूरत नहीं था, मतलब भाई ये चीज कंफर्म है साशा बैंक्स ने इस चीज को जानबूझकर लिखा।
आता है
भाई अब मैं आपको और भी बहुत सारा टीज नहीं देने वाला हूँ, आप लोग इस बात को कंफर्म मान लो भाई साशा बैंक्स अब आने वाली है फाइनली वापस।
लिखा है
और ऐसे ही भाई साशा बैंक्स का जितना भी पंगा था वो विंस मैकमैहन के साथ था।
और
अब तो भाई हॉल ऑफ फेम के अंदर कौन सा रेसलर मतलब होने वाला ये भी चीज अब ट्रिपल एच डिसाइड करे। तो अब सारा पावर ट्रिपल एच के पास आ चुका है, इसलिए मेरे ख्याल से भाई साशा बैंक्स को कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला।
करेंगे
नेक्स्ट बात करते हैं सेना बेजलर के बारे में।
वाला है
तो भाई सेना बेजलर रिसेंट टाइम में अपने क्रिसमस डे के ऊपर एक फोटो पोस्ट किया, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। और भाई कमाल की बात है कि भाई इन्होंने जो फोटो पोस्ट किया ये फोटो आज का नहीं दो हज़ार चौदह का है, मतलब दो हज़ार चौदह के अंदर सेना बेजलर इतनी खतरनाक लगती।
और
अगर आपको नहीं पता तो भाई मैं आपको बता दूं सेना बेजलर एक मिक्स मार्शल आर्ट थी, इसके अलावा ये यू एफ सी फाइटर भी थी।
थी थी
रोंडा रॉजी इनकी काफी अच्छी फ्रेंड थी, उनके साथ उन्होंने बहुत जगह रिंग भी शेयर किया, बहुत साल इन्होंने साथ में गुजारा। और इसीलिए जब रोंडा रॉजी का जब लास्ट मैच आया था तो वहां उन्होंने सेना बेजलर को ही चुना।
और है था
नेक्स्ट बात करते हैं अपने the game triple H के बारे में। तो भाई ट्रिपल एच के बारे में रिसेंट टाइम में काफी ज्यादा रूमर आ रहा है कि भाई ट्रिपल एच अब बहुत सारे न्यू रेसलर को साइन करने वाला है।
साल
मतलब भाई डब्ल्यू वालों को जिनको निकालना था भाई उनको उन्होंने निकाल दिया, अब उसके बदले बहुत सारे न्यू रेसलर को लाने वाले।
और हैं
हाँ न्यू रेसलर का मतलब ये नहीं कि भाई वो डीन एम्ब्रोस को उठा कर लेते हैं, भाई छोटे मोटे रेसलर को लाने वाले हैं मेरे ख्याल से।
से
भाई बड़े बड़े जितने भी रेसलर हैं करंट टाइम एडब्ल्यू कंपनी के अंदर, भाई एडब्ल्यू वाले उन सारे रेसलरों का न्यू कॉन्ट्रैक्ट मतलब साइन करवा लिया है।
है
चाहे आप लोग डीन एम्ब्रोस का बात करें, चाहे आप लोग कैनी ओमेगा का बात करें या फिर यंग बक्स का बात करें, भाई सारे रेसलरों का साइन करवा लिया। आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो कि भाई कुछ एडब्ल्यू कंपनी के रेसलर आपको डब्ल्यू कंपनी के अंदर देखने को मिल जाए मतलब टाइम के साथ।
लिया है।
अभी तो भाई करेंट टाइम में दो फीमेल रेसलर के बारे में कंफर्म आया, सबसे पहले साशा बैंक्स आने वाले, सेकंड हमारी जेड कारगिल आने वाले, दो आज।
साथ साथ
तो आप लोग यहाँ पर कुछ और रेसलर का नाम एक्सपेक्ट कर सकते हो।
चुकी है
मैं यहाँ पर डैनियल ब्रायन का नाम मैं यहाँ पर जरूर से लेना चाहूंगा।
वैसे
वैसे अगर आपके माइंड में कोई रेसलर का नाम याद आ रहा होगा तो भाई आप लोग जरूर से बताएगा, पर हाँ कुछ रेसलर तो भाई बहुत सारे जरूर से आने वाले। नेक्स्ट बात करते हैं मुस्तफा अली के बारे में।
वाले
तो भाई कल मैं आपको बताना भूल गया था, आप लोग जरा इस फोटो को देखो यार, मुस्तफा अली ने किस तरीके से अपने बॉडी को डेवलप किया।
किया है
लिटरली भाई मुस्तफा अली एक छोटे साइज के रेसलर होने के बावजूद भी भाई काफी मस्कुलर अपने बॉडी को बना लिया। और भाई शायद से एडब्ल्यू कंपनी वाले मतलब इनको ले लेने ही वाली है, क्योंकि भाई दोनों पाकिस्तान से रिलेटेड।
इन्होंने
नेक्स्ट बात करते हैं स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन के बारे में।
है
तो भाई रिसेंट टाइम में एन एफ एल का गेम हुआ था जहां पर एक्चुअली स्टोन कोल्ड का म्यूजिक मतलब बजाया गया था। तो भाई आप लोग समझ सकते हो स्टोन कोल्ड आज तक एन एफ एल के अंदर गए नहीं, उसके बावजूद भी इनका कितना क्रेज है कि भाई वहां पर इनका म्यूजिक बजाया जा रहा है।
वहां पर साथ
साथ ही साथ भाई स्टोन कोल्ड आज के रेसलर नहीं, आज के बीस साल पुराने रेसलर, उसके बावजूद भी आज भी लोग इतना याद कर रहे हैं, इतना फैन फॉलोइंग है स्टोन कोल्ड। भाई आप लोग समझ सकते हो जो ग्रेटेस्ट रेसलर रहता है हमेशा ही ग्रेटेस्ट रेसलर होता है।
कोल्ड का है
नेक्स्ट में बात करते हैं अपने the wiper Randy Orton के बारे में। तो भाई रैंडी ऑर्टन के बारे में मैं आपको कल बताया था कि डब्ल्यू वाले इनको न्यू मतलब म्यूजिक देने का कोशिश कर रहे हैं या फिर लाने का कोशिश कर रहे हैं, उसका एक्चुअली क्या कहानी है ये रिसेंट टाइम में रिवील हो चुका है।
रही है है
एक्चुअली भाई रैंडी ऑर्टन का न्यू थीम सॉन्ग ऑलरेडी आ चुका है, पर डब्ल्यू वाले उसे जैसे एक बार हिट की मतलब एक बार बजाय उसके बाद उन्होंने उसको कैंसिल कर दिया। मेरे ख्याल से भाई रैंडी ऑर्टन का न्यू जो थीम सॉन्ग आ रहा है उसमें शायद से कुछ प्रॉब्लम होगा डब्ल्यू वाले, इसलिए उसको सुधारने के लिए थोड़ा सा ब्रेक।
दिया
तो आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो जैसे रॉयल रंबल के अंदर रैंडी ऑर्टन जब मैच के अंदर रेसल करना है तो भाई वो न्यू थीम सॉन्ग के साथ वहां पर आ सकते हैं।
दी है
नेक्स्ट में बात करते हैं डेस्टर लूमिस के बारे में।
हैं
तो भाई अगर आप लोग एक या दो साल से भी अगर आप लोग डब्ल्यू डब्ल्यू देख रहे हो तो भाई आप लोग इस कैरेक्टर से जरूर से बाकी मतलब बाकी हो। भाई डेस्टर लूमिस करीब एक साल से हमें डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी के अंदर देख नहीं रहे, तो भाई रिसेंट टाइम में इनके बारे में अपडेट निकलकर सामने आया है।
तो हो गए
मैं आपको कुछ टाइम पहले अगर आपको याद होगा तो मैं आपको दिखाया भी था कि भाई इन्होंने कितना कमाल का बॉडी फिजिक रिसेंट टाइम इन्होंने मेंटेन। तो भाई करेंट टाइम में इनके बारे में ये रिपोर्ट है कि भाई डब्ल्यू वाले के पास कोई प्लान ही नहीं मतलब डेस्टर लूमिस को।
किया है
तो भाई जैसे इनके बारे में प्लान मतलब सारा चीज सेटल हो जाएगा डब्ल्यू वाले फिर से इनको अपने कंपनी के अंदर बुला लेगी, पर हाँ अभी करेंट टाइम में कोई भी प्लान नहीं इनके।
लेकर
मैं सही बताऊँ तो भाई मुझे ये चीज चीज सुनकर काफी बुरा लगा क्योंकि भाई ये एक्चुअली काफी कमाल के रेसलर।
लिए
आप लोग समझो ये बंदा आज के टाइम पर एक ऐसा करेक्टर प्ले कर रहा था डब्ल्यू डब्ल्यू ई कंपनी के अंदर जो कि कोई भी रेसलर कर नहीं सकता।
थे
अगर आपको नहीं पता तो भाई मैं आपको बता दूं, डेक्स्टर लूमिस रेसलिंग हिस्ट्री के इकलौते ऐसे रेसलर थे जो कि भाई एक सिंगल शब्द नहीं कभी माइक के ऊपर बोले थे।
अगर थे
मेरे ख्याल से भाई एक या दो बार इन्होंने जरूर से एन एक्स टी के ऊपर बोला था, पर भाई उसके बाद इन्होंने कभी माइक ही नहीं मतलब खोला, मतलब बोला ही नहीं। तो भाई देखते हैं यार जब अब ये वापस आते हैं तो भाई डब्ल्यू वाले किस तरीके से मतलब इनको बुकिंग देते, किस तरीके से इनका ट्रीट करते।
इन्होंने
नेक्स्ट बात करते हैं best in the world C M Punk के बारे में।
दिए
तो भाई कल शाम को आपको फाइनली वो मैच देखने को मिल जाने वाला है जहां C M Punk फाइनली अपना रेसल करेंगे मैच डॉम डॉम के अगेंस्ट।
और
जैसा कि मैं आपको बताया था कि भाई बहुत सारे क्राउड आ रहा है इस मैच को देखने के लिए, मतलब भाई दस सालों बाद C M Punk first match के अंदर रेसल करेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं ड्रू मैकेंटायर के बारे में।
करेंगे
तो भाई अब बस एक वीक बचा हुआ है, मतलब ड्रू मैकेंटायर को चैंपियंस बेल्ट के लिए मौका मिलने वाला है Seth Rollins के। और हाँ, इस मैच के रिजल्ट का प्रेडिक्शन मैं आपको पहले बता दूं भाई, इस मैच के अंदर हमारे Seth Rollins से विन करेंगे, ड्रू मैकेंटायर हार जाने वाले।
के अगेंस्ट
नेक्स्ट बात करते हैं ब्रे वाइट के बारे में।
नेक्स्ट
तो भाई किसी के लिए क्रिसमस एक बहुत ज्यादा खुशी का त्योहार रहा और किसी के लिए बहुत बुरा।
रहा
रिसेंट टाइम में भाई ब्रे वाइट की जो गर्लफ्रेंड थी उन्होंने रिसेंट टाइम में इस चीज को लिखा है कि मतलब चार मंथ पहले ब्रे वाइट जिंदा थे, बहुत सारे उनके सपने थे पर आज उनके सारे सपने टूट चुके हैं।
थे
चार मंथ पहले ही ब्रे वाइट मतलब हमें छोड़कर जा चुके और ये उनके लिए एक ऐसा क्रिसमस होने वाला जिस क्रिसमस के ऊपर मतलब भाई बिना मतलब ब्रे वाइट को सेलिब्रेट।
चुके हैं
भाई ये सच में बहुत बुरा लगता है, बहुत सारे लोगों को अभी भी यकीन नहीं होता कि भाई मतलब ब्रे वाइट हमें छोड़कर सच में चले।
कर रहे हैं
नेक्स्ट बात करते हैं अपने ब्राह्मा बुल the rock के बारे में।
ले गए हैं
तो भाई Rock फाइनली अपना पुराना लुक के ऊपर फिर से वापस आ चुके हैं। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं रिसेंट टाइम में उन्होंने ट्विटर के ऊपर इस वाला वीडियो को यहाँ पर पोस्ट किया जिसके अंदर वो अपने पुराने लुक के अंदर।
आप हैं
हाँ मैं आपको बता दूं भाई उन्होंने मतलब ज्यादा कुछ किया नहीं भाई, उन्होंने सिर्फ बिक लगा लिया अपने सर के ऊपर।
और है और
भाई सच में यार नाइंटीज़ के जो हमें Rock देखने को मिले थे मतलब जस्ट भाई उसी तरीके से Rock का हमें यहाँ पर लुक देखने को मिला।
मिला
वैसे Rock आने वाले एलिमिनेशन चेंबर के अंदर या फिर नहीं आने वाला भाई ये आज भी मतलब एक डिबेट का टॉपिक है। हाँ भाई जहां तक मुझे लगता है भाई अब पलड़ा थोड़ा सा भारी हो चुका है, मेरे ख्याल से अब ज्यादा चांसेस है Rock का आने का एलिमिनेशन चेंबर।
है
तो भाई बस आप लोग इंतजार करो कुछ टाइम और बीतने दो भाई, आपको सारा कुछ पता चल जाएगा।
के अंदर वैसा
वैसे भाई क्रिसमस डे के सेलिब्रेशन में बहुत सारे मतलब रेसलरों ने अपने वाइफ के साथ फोटो डाला, तो मैं आपको सारा चीज दिखा भाई मैं आपको सच में बता रहा हूँ भाई पॉल हेमन जिस दिन डब्ल्यू डब्ल्यू ई कंपनी छोड़कर चले जाएगा भाई मैं लिटरली मैं तो भाई पूरा टूट जाऊंगा।
आता हूँ लेगा
लिटरली भाई ये बंदा जितना कमाल का है मैं सौ बार तारीफ करूँ भाई मैं फिर भी थकता नहीं। वैसे सबसे पहले फोटो यहाँ पर आप लोग सासा बैंक्स का देख सकते हो जो कि ऑलरेडी मैं आपको पहले भी दिखा चुका हूँ।
नहीं हूँ
इसके बाद नेक्स्ट फोटो यहाँ पर रिया रिप्ली का।
इस
भाई आप लोग देखो यार रिया रिप्ली क्रिसमस डे के ऊपर भी डॉम डॉम के साथ फोटो शेयर करिए मतलब अपने हस्बैंड के साथ। तो सच में यार मेरे ख्याल से भाई मतलब इनके हस्बैंड को थोड़ा थोड़ा मतलब सोचना चाहिए यार, मतलब ये डॉम डॉम सच में लेके भाग जाने वाला।
नहीं
आप लोग देख सकते हो यहाँ पर रिया रिप्ली इस बात को लिखी हुई कि नीचे मतलब भाई इस बार कोई अरेस्ट वगैरह नहीं हुआ, डॉम डॉम मेरे साथ।
वाला है
इसके बाद नेक्स्ट जो फोटो है वो कोडी रोड्स और ब्रांडी रोड्स का आप लोग देख सकते हो, दोनों ही बहुत ज्यादा यहाँ पर हॉट देख।
इसकी है
नेक्स्ट वाला फोटो के अंदर हमारे जमाई राजा शार्लेट फ्लेयर को चुम्मी ले रहे हैं, भाई ये किसी काम का नहीं है।
दिख रहा है
इसके बाद नेक्स्ट फोटो कैथी कैली का निकलकर सामने है जिसके अंदर वो अपनी गर्लफ्रेंड के साथ, अगर आपको नहीं पता तो भाई कैथी कैली एक लेस्बियन है, मतलब उनको लड़की ही पसंद में आती है।
बंदा
वैसे भाई ये वाला फोटो देखकर मैं क्या बोलूं मुझे खुद नहीं समझ में आ रहा है यार, लगता है जैसे ब्रेजर्स डॉट कॉम का यहाँ पर शूटिंग चल रहा है।
वैसे लिट
लिटरली यार नटालिया का आज के टाइम पर भी ऐसा लुक है मैं कुछ बोल ही नहीं सकता। वैसे मुझे और फोटो नहीं दिखाना है तो भाई सारे लोग सब्सक्राइब कर लेगा, जिन लोग को मेरे से बात करना है सारे लोग इंस्टाग्राम के ऊपर जरूर से आ सकते हैं।
यार।